Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम देखेंगे class 10th history की बुक का chapter 4 The Age of Industrialisation का पार्ट 1। तो देखो, इंडस्ट्रियलाइजेशन हम सबको पता है कि क्या होता है। इंडस्ट्रियलाइजेशन जो फैक्ट्रीज़ लगती हैं, आज तो हमें बहुत ज़्यादा नॉर्मल लगती है ये चीज़ें कि भाई ये तो होता ही है, फैक्ट्रीज़ तो होते ही हैं, लोग फैक्ट्रीज़ में काम तो करते ही हैं। बट आज से लगभग 200-300 साल पहले नॉर्मल नहीं होता था। फैक्ट्रीज़ तब लगनी स्टार्ट हुई थी, किस तरीके से, कहाँ सबसे पहले ये फैक्ट्रीज़ लगनी शुरू हुई, ये सब कुछ हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। द डॉन ऑफ सेंचुरी, मतलब एक नया बदलाव आया है सेंचुरी में, वो क्या है? Dawn of century published by E T Paul music of New York England 1900। तो 1900 में ये पेंटिंग दिखाई गई थी। अब इस पेंटिंग में क्या क्या है, इस पेंटिंग को समझने की कोशिश करते हैं। तो इन 1900, 1900 के टाइम पे a popular music music publisher E T Paul produced a music book that had a picture on the cover page announcing the dawn of the century. मतलब एक बहुत ज़्यादा बड़ा बदलाव आ गया है। As you can see from the illustration at the centre of the picture is a goddess like figure. तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल गॉडेस, एक मतलब कोई देवी जैसी है, कोई गॉडेस है। क्या क्या है इसमें, ये सेंचुरी में क्या क्या बदलाव आ रहे हैं, ये देखो इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया है, मशीनें चलने लगी हैं, टेलीग्राफ वगैरह आ गया है, बहुत सारे इसमें बदलाव हमें देखने को मिलते हैं। एंजल ऑफ प्रोग्रेस, तो ये जो है ये एंजल है, ये जो कि बदलाव, जो कि क्या करेंगी, आगे प्रोग्रेस लेकर के आएंगी, उन्नति लेकर के आएंगी। Bearing the flag of new century, जो नई सेंचुरी आएगी वो बहुत सारे अच्छे बदलाव लाएगी। She is gently perched on a wheel with wings. Gently perched का मतलब है हल्का सा टच किया हो, जैसे कि आ, कहते हैं ना कि बर्ड पर्च करती है किस पे, एक अपनी ब्रांच पे। इसी तरीके से व्हील जो घूम रहा है, ये जो प्रोग्रेस दिखा रहा है, इस पर हल्का सा इन्होंने पैर टिकाया हुआ है, सिंबलाइजिंग टाइम। और क्योंकि जो भी चीज़ चलती है वो समय को दिखाती है, है ना। Her flight is taking her into future. तो ये जो फ्लाइट है इनके देखिए विंग्स टाइप के हैं, उड़ती हुई टाइप की लग रही है ना ये, ये जो फ्लाइट है इनकी, और ये घूम करके कहाँ जा रही है, ये फ्यूचर में जा रही हैं। Floating about behind her are the signs of progress. तो इसके पीछे जो हैं, पिक्चर के पीछे क्या है, साइन ऑफ प्रोग्रेस है, प्रगति के दृश्य हमें देखने को मिल रहे हैं। क्या क्या है, railway, camera, machine, printing press and factory. देखिए बच्चों, आप आज के टाइम के हो, मतलब जैसे कि आज से 10 साल पहले जब मैं छोटी थी, आ, मैं होंगी वही नाइन्थ टेंथ क्लास में, तब ना उस समय पर कैमरे वाला फ़ोन ना आना स्टार्ट हुआ था। उस समय पे जब मैं टेंथ क्लास में थी, अभी आप टेंथ क्लास में, जब मैं थी टेंथ क्लास में, तो हम लोगों का ना कैमरा वाला फ़ोन उस समय आने स्टार्ट हुए थे। और बहुत ज़्यादा मतलब जैसे कि आजकल जो टच पैड है ना, ये जो टच स्क्रीन है, आप लोग तो बचपन से देख रहे हो, ये ना जो नॉर्मल हुई थी टच स्क्रीन, ये तो 2013 के टाइम पर हुई थी। और ये जो बहुत ज़्यादा फास्ट इंटरनेट आप लोगों को मिल रहा है, ये 2016 से मिल रहा है। इससे पहले इंटरनेट बहुत ज़्यादा स्लो हुआ करता था, यूट्यूब पर वीडियो नहीं देख सकते थे, बफरिंग ही होती रहती थी।
बफरिंग और ये सब तो आजकल तो है ना बहुत अच्छा नेट चलता है। तो हमारा जो समाज है ना वो धीरे धीरे क्या करता है, प्रोग्रेस करता है। जैसे रेलवेज आई, रेलवे से पहले लोग क्या करते थे, बैलगाड़ियों से चलते थे या फिर घोड़ा गाड़ी से चलते थे, तो घोड़ा ही था जो सबसे ज़्यादा फास्ट चल सकता था। फिर आ गई रेलवेज, कार्स, फिर कैमरा। पहले लोग हर चीज़ की पेंटिंग बनाया करते थे, फिर कैमरा आ गया, जो चीज़ दिख रही है उसको कैप्चर किया जा सकता है। मशीन्स आ गई, मतलब एक सामान पहले जो एक ग्लास सपोज करो, कुम्हार एक मटका शायद पूरे दिन में बनाए, और एक मशीन, मशीन तो हज़ारों लाखों मटके एक दिन में बना देगी, है ना। प्रिंटिंग प्रेस आने लगी, पहले लिखा हाथ से लिखते थे, फिर और एक हाथ से लिखी हुई किताबें, मतलब कितना टाइम ज़्यादा लगता है एक इंसान को ना लिखने में, वही चीज़ प्रिंट होकर के आने लगी, फैक्ट्री बनने लगी। तो यही जो है, यही सारी की सारी चीज़ें हमें इस पेंटिंग में दिखाई गई हैं। This glorification of machines and technology is even more marked in a picture which appeared on the pages of a trade magazine over a hundred years ago. है ना। तो ये सौ साल पहले की ये पिक्चर है और दिखाती है किस तरीके से प्रोग्रेस हो रहा था, है ना। ये फिगर टू इसमें और ज़्यादा दिखाया जा रहा है, अभी देखेंगे कि क्या दिखा रहे हैं इसमें पिक्चर टू में। पिक्चर टू जो है उसमें दो, it shows to magicians, दो जादूगर हैं। The one at the top is Aladdin from Orient. Orient क्या किसको, जो एशिया की कंट्रीज़ हैं जिसको ये जो वेस्ट साइड की, जैसे कि यूएस और ब्रिटेन, फ्रांस, यहाँ के लोग, यानी कि यूरोप और नॉर्थ अमेरिका के लोग जिनको बैकवर्ड मानते थे ना, या फिर एशिया के लोग कि भाई एशिया के लोग जो हैं वो मॉडर्न नहीं है, प्री मॉडर्न, मॉडर्नाइजेशन से पहले के हैं, ट्रेडिशनल हैं और मिस्टीरियस हैं, अजीब से हमें समझ नहीं आता, उनको क्या कहते थे ये लोग, वेस्टर्न सिविलाइजेशन वाले ओरिएंट कहते थे, ओरिएंटल, ठीक है। तो मेडिटेरेनियन सी है, है ना, मेडिटेरेनियन सी यूरोप की, जैसे कि सपोज करो आपने शायद मैप देखा ही होगा, वर्ल्ड मैप, ये ऊपर की तरफ यूरोप है और यूरोप के नीचे की तरफ मेडिटेरेनियन आ रहा है। मेडिटेरेनियन के ईस्ट में, मेडिटेरेनियन सी के ईस्ट के पार्ट को ये लोग क्या कहते थे, ओरिएंट कहते थे कि भाई ये तो ओरिएंटल है। तो इसमें दिखाया गया है कि ओरिएंट जो है इसमें क्या है, इसमें दो मजिशियंस दिखा रखे हैं। एक मजिशियन ये कोई, कोई वो है जिन्न है, तो जिन्न क्या कर रहा है अपने उससे, ये देखो यहाँ पे अपना चिराग को घिस रहा है और ऐसी बिल्डिंगें बना रहा है। और एक है मैकेनिक जो सच में अपनी मेहनत करके आ, क्या कर रहा है, ब्रिजेस और बिल्डिंग्स बना रहा है। तो यही है इसमें कि इसके पास तो भाई मैजिक लैंप है और नीचे वाला मॉडर्न मैकेनिक है जो कि ब्रिजेस बना रहा है, शिप्स बना रहा है, ऊंची ऊंची बिल्डिंगें बना रहा है। अलादीन को दिखाया गया है कि भाई वो पास्ट का है, पुराना है, और वेस्ट आगे जो वेस्टर्न कल्चर है वो मॉडर्नाइज है। इस तरीके से इस पिक्चर में दिखाया गया है। ये इमेजेस ऑफर करती हैं एक triumphant account of the modern world कि भाई मॉडर्न वर्ल्ड किस तरीके का है। Within this account the modern world is accounted with rapid technological change and innovation, machines in factories, railways and steamships. तो मॉडर्न जो समय है वो बहुत ज़्यादा उसमें स्टीम के स्टीम शिप्स हैं, रेलवेज़ हैं, फैक्ट्रीज़ हैं, बहुत कुछ बढ़िया बढ़िया है। हिस्ट्री जो थी इंडस्ट्रियलाइजेशन की वो स्टोरी ऑफ डेवलपमेंट है, किस तरीके से हमारा समाज आगे बढ़ा, किस तरीके से मशीनें जो हमें बेसिकली आज दिखती हैं, बाहर इतनी धूप हो रही है, अंदर आप एसी में बैठ करके बिल्कुल सर्दी का मौसम महसूस कर सकते हैं, मोटे मोटे कंबल ओढ़ सकते हैं। ये मैकेनाइजेशन की वजह से, इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से ही मुमकिन हो पाया है। तो and the modern age appears as beautiful time of technological progress. तो कितना टेक्नोलॉजिकल प्रोसेस है, प्रोग्रेस हुई है, ये सब इस तरीके इस चैप्टर में हमें बताने की कोशिश की गई है। ये इमेजेस जो हैं आज तो हमारी पॉपुलर इमेजिनेशन का पार्ट है, है ना, मतलब पॉपुलर इमेजिनेशन हम सभी अपने आमने आस पास यही सब देखते हैं। Do you not see rapid industrialisation as a time of progress and modernity? Industrialisation होगा तो भाई लोग मॉडर्न होंगे, समाज आगे बढ़ेगा। Do you not, आपको क्या नहीं लगता कि रेलवे और फैक्ट्रीज़ के जो जो फैलाव हुआ है और इसकी वजह से ही क्या हुआ है, बहुत ही ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स होती हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे जो ब्रिजेस होते हैं, हम कहते हैं भाई ये सोसाइटी काफ़ी ज़्यादा डेवलप्ड है जब अच्छी रोड्स होती हैं, अच्छे ब्रिजेस बने होते हैं, अच्छी ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स बनी होती हैं, है ना। तो how have these images developed, ये सब चीज़ें बनी कैसे हैं, and how do we relate to these ideas, और हम इन आइडियाज़ से खुद को कैसे रिलेट करके देख सकते हैं, देखते हैं। हम यूएस की मूवीज़ देखते हैं तो हम कहते हैं अरे वाह कितनी बड़ी टेक्नोलॉजी है, कितने हाई स्टैंडर्ड है इनकी लिविंग का, और हमारी लाइफ मतलब इनसे काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। हमारे वहाँ तो इतने ज़्यादा सड़कें होती हैं तो गड्ढे होते हैं उनमें, है ना, उनके वहाँ इतने सुपर हाईवेज़ है ना बने हुए हैं, एक्सप्रेस हाईवेज़ एक्सप्रेस वेज वगैरह बने हुए हैं। तो यही चीज़ है कि किस तरीके से मॉडर्नाइजेशन जाता चलता है आगे और हम कैसे सोसाइटी को देखते हैं। तो इस चैप्टर में हमें वो पूरा प्रोसेस समझाने की कोशिश की गई है। आज के टाइम पे भी क्या हम लोग मशीनों को इतना ज़्यादा वो करते हैं ग्लोरीफाई कि भाई मशीनें ही अच्छी हैं। इस चैप्टर में हम लोग हिस्ट्री के बारे में फोकस करेंगे और ब्रिटेन में, ब्रिटेन ऐसा देश था जिसमें सबसे पहले इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आया था, मतलब कि सबसे पहले इंडस्ट्रीज़ का लगना ब्रिटेन में शुरू हुआ था। और फिर उसके बाद पहले हम इस चैप्टर में ब्रिटेन के बारे में देखेंगे और फिर लास्ट में हम लोग देखेंगे कि इंडिया में क्या हुआ था और इंडिया में जब अंग्रेजी शासन था उस टाइम पर किस तरीके से हमारे देश में इंडस्ट्रीज थी नहीं थी, क्या हुआ था। तो अब आता है, इससे पहले ये जो था ना पूरा का पूरा ही चैप्टर का इंट्रोडक्शन था। अब हम लोगों का आता है आगे का part, before the industrial revolution. Industrial revolution से पहले क्या था, देखिए जो न्यू वर्ड है प्रोटो, प्रोटो का मतलब होता है पुराना। तो हम लोग इंडस्ट्रियलाइजेशन का मतलब क्या होता है हमारे लिए कि भाई फैक्ट्री लग रही है और जिसमें बहुत ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग हो रही है वही हमारे लिए इंडस्ट्रियलाइजेशन है। जब हम लोग इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की बात करते हैं, हम लोग जो चीज़ें फैक्ट्री में बनी हुई होती हैं उनकी ही बात कर रहे होते हैं। जब हम लोग इंडस्ट्रियल वर्कर्स की बात करते हैं तो हम लोग उन लोगों की बात कर रहे होते हैं जो वर्कर्स फैक्ट्री में काम कर रहे हैं। जो history of industrialisation very often begin with the setting up of first industries. तो ऑब्वियसली हिस्ट्री शुरुआत से ही तो शुरू होती है। There is a problem with such idea. हम लोग सिर्फ फैक्ट्री के बारे में सोचते हैं, जिसमें लोग जो काम कर रहे हैं वो वर्कर है, यही सब चीज़ें हम लोग सोचते रहते हैं। बट ये जो हमारा आइडिया है ना, इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है। फैक्ट्रीज़ के बनने से पहले भी ना जो इंग्लैंड था या फिर जो यूरोप था, वहाँ पे बहुत ज़्यादा जब large scale industrial production start हुआ, उससे पहले ही पूरी दुनिया में ना व्यापार हुआ करता था। चाहे बहुत बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ नहीं थी, मगर पूरी दुनिया में व्यापार तो तब भी हुआ करता था। तो काफ़ी सारे हिस्टोरियंस उस फेज़ को क्या कहते हैं, प्रोटो Industrialisation, Industrialisation से पहले वाला टाइम जब लोग अपने घरों में ही काम किया करते थे। सेवनटीन्थ और एटीन सेंचुरी के टाइम पे मर्चेंट, मर्चेंट कौन होते हैं, व्यापारी होते हैं। शहरों से व्यापारी जो हैं यूरोप, यूरोप में, यूरोप एक कॉन्टिनेंट है राइट, उसमें काफ़ी सारे देश हैं, ब्रिटेन भी यूरोप कॉन्टिनेंट का पार्ट है। तो जो यूरोप के शहरों में रहने वाले जो व्यापारी थे ना, वो कंट्री साइड यानी कि गांव के इलाकों में जाते थे, पैसा देते थे गांव के लोगों को, पीजेंट्स को, मतलब किसानों को, आर्टिसंस जैसे कि आर्टिस्ट वगैरह, जैसे कि मान लीजिए कॉपर स्मिथ है, कोई गोल्ड स्मिथ है, कोई सोन, कोई सुनार है, कोई लोहार है, कोई पॉटर है, है ना, कोई बुनाई कर रहा है, उनको पैसा देते थे और कहते थे कि तुम भैया अपना सामान बना करके हम लोगों को बेच देना। और फिर वही सामान वो इंटरनेशनल अलग अलग देशों में जा करके व्यापारी बेच करके आया करते थे, है ना। और जो ये सामान गांव-गांव में बना करता था, इनकी बाहर भी बहुत ज़्यादा डिमांड्स हुआ करती थी। बट मर्चेंट जो हैं, अब इस तरीके से लोग अपने घरों में काम कर रहे हैं, इसे बहुत ज़्यादा इन मतलब प्रोडक्शन एक्सपैंड नहीं हो सकता, बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं हो सकता इस, इस तरीके से, क्योंकि जो urban crafts and trade words very powerful. अब क्या था ना कि जो ट्रेड गिल्ड, ट्रेड गिल्ड्स क्या होता है, जैसे कि एसोसिएशन, बहुत सारे जो ट्रेडर्स होते हैं ना, बहुत सारे व्यापारी मिलकर के एक एसोसिएशन बना लेते हैं, उसको हम लोग ट्रेड गिल्ड बोलते हैं। तो ट्रेड गिल्ड जो है बहुत ज़्यादा क्या थे, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल थे, जो वो नए लोगों को व्यापार में आने नहीं दिया करते थे और पूरा का पूरा जो प्रोडक्शन है, हर चीज़ को, प्राइस को, कंपटीशन को, सबको रेगुलेट करते थे और नए लोगों को अंदर आने से, मतलब व्यापार करने से वो कंट्रोल भी कर लेते थे, रोक भी देते थे। रूलर्स जो हैं उनको गिल्ड को मोनोपोली देते थे, मतलब रूलर्स जो राजे वगैरह होते थे वो गिल्ड्स जो ये व्यापारियों का समूह होता था उनको कहता कि अच्छा ठीक है हम प्रोटेक्ट करेंगे कि सिर्फ आप ही लोग व्यापार करो कि और किसी को हम लोग नहीं करने देंगे, है ना। तो इसलिए नए मर्चेंट्स का जो है टाउन में फैलना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। तो बहुत सारे मर्चेंट्स जो हैं वो फिर गांव वगैरह में जा जा करके बिजनेस वगैरह किया करते थे, तो वो कंट्री साइड की तरफ, गांव की तरफ फैले। कंट्री साइड में यानी कि गांव के इलाकों में गरीब किसान हुआ करते थे, पीजेंट्स होते थे जो कि मर्चेंट्स के लिए यानी कि व्यापारियों के लिए काम करते थे। जैसे कि आप लोगों ने पिछले साल भी पढ़ा था कि ये टाइम जो था seventeen century, eighteen century, it was a time when open fields were disappearing and commerce were being enclosed. तो मतलब ओपन फील्ड्स, खुले मैदान, पॉपुलेशन बढ़ रही थी तो मैदान जो है खेत वगैरह छोटे हो रहे थे और लोग काफ़ी ज़्यादा फैल रहे थे। तो इससे क्या हो रहा था कि पीजेंट्स जो किसान हैं उनकी इनकम कम हो, इनकम जो है वो काफ़ी ज़्यादा कम होती जा रही थी। Cottagers and poor peasants who had earlier depended on common lands for their survival gathering their firewood, जो पहले जो छोटे किसान हुआ करते थे या फिर जो काफ़ी गरीब किसान होते थे वो क्या करते थे, जो कॉमन लैंड होता था, मतलब सबका एक होता है ना कि गांव वगैरह पे कॉमन लैंड, जैसे पार्क्स वगैरह होते हैं आज के टाइम पे, वो सबके होते हैं। तो पहले ज़माने में उसमें से जैसे कि लोग अपनी लकड़ी वगैरह उठा लाया कर, करते थे, बेरीज जो थोड़े बड़े फल हो गए और वेजिटेबल्स हो गया और गाय का चारा वगैरह, वो सब मतलब उठा लाया करते थे और थोड़ा बहुत इधर उधर बेच दिया करते थे। तो उनका वो अल्टरनेटिव सोर्स ऑफ इनकम था। बट अब लैंड छोटे होने लगे, प्लॉट भी छोटे होने लगे, तो भाई उनके लिए इनकम के साधन भी कम हो गए और अब उनका जो खुद का लैंड था वो घर के सारे मेंबर्स के लिए काम करने के लिए तो काफ़ी ज़्यादा छोटा था। अब जब मर्चेंट्स गांव-गांव पहुंचे और उन्होंने मर्चेंट्स ने कहा, व्यापारियों ने गांव के लोगों से जा कर के कहा कि हम तुम्हें पैसा दे देंगे, बदले में आप तो हमें ये सब सामान बना के दे देना। तो, तो फिर हाउस होल्ड वाले लोगों को चलो लगा कि ये तो भाई बढ़िया चीज़ हो रही है, थोड़ा थोड़ा पैसा भी हम इससे कमा लेंगे। तो देखिए एक घर में ये क्या कर रही हैं, ये बुन रही हैं, ये धागा निकाल रही हैं और ये बच्ची है जो भी है ये कुछ और काम कर रही हैं, है ना। तो इससे क्या हुआ, कंट्री साइड के लोगों को जो है थोड़ा थोड़ा अपना प्लॉट पे जो इनकम होती थी उसके अलावा उनको एडिशनल इनकम होने लगी। तो income from proto industrial production, अब प्रोटो मतलब बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ में सब लोग मिल करके तो काम कर नहीं रहे हैं, अलग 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 घरों में सब लोग काम कर रहे हैं, तो इसको ही प्रोटो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन कहा गया। तो इससे लोगों की जो है इनकम थोड़ी थोड़ी बढ़ने लगी और it also allowed them a fuller use of their family labour. तो फैमिली लेबर का भी वो अच्छे से इस्तेमाल करने लगे कि अलग अलग काम सब लोग अब कर सकते हैं। ये सिस्टम जो है वो डेवलप हुआ था टाउन और कंट्री साइड के बीच में, मतलब शहर से व्यापारी जाते हैं गांव-गांव में और उनसे अलग-अलग काम उनको देते हैं और फिर ये लोग जो हैं गांव वाले कुछ-कुछ काम वाम करके व्यापारियों को अपना सामान बेच देते हैं, फिर व्यापारी आगे जा कर के बेच देते हैं और मुनाफा कमाते हैं। तो मर्चेंट्स वर बेस्ड, अब जो था ना मर्चेंट्स यानी कि व्यापारी तो शहरों में रहते थे, पर उनका जो काम था वो कंट्री साइड में यानी कि गांव में पड़ता था। मर्चेंट क्लोथियर यानी कि जो व्यापारी, कपड़े का व्यापारी है इंग्लैंड में, वो वूल परचेज करता था from a wool stapler. A person who staple और सॉर्ट वूल, मतलब वूल स्टेपलर कौन होता है, जो वूल यानी कि ऊन के धागों को अलग-अलग करता है, उससे व्यापारी ऊन का धागा खरीदता था और फिर उसको स्पिनर्स के पास, बुनकरों के पास ले जाता था जो कि उससे धागा बनाते थे। फिर धागे को जोड़ करके फाइनली कपड़ा बनाया जाता था फुलर्स के द्वारा और फिर उसके बाद उसको डाई किया जाता था, रंग भरा जाता था कपड़े में, क्योंकि ऊन तो जो वो होता है कॉटन वगैरह वो तो वाइट ही होता है, फिर उसमें कलर भरे जाते हैं। फिनिशिंग जो है वो फिर लंदन में की जाती थी और फिर ये जो कपड़ा अब पूरा बन के तैयार हो गया है इसको पूरी दुनिया के अलग-अलग देशों में, अलग-अलग देशों के मार्केट्स में बेच दिया जाता था। ये जो प्रोटो इंडस्ट्रियल सिस्टम था वो पार्ट था नेटवर्क ऑफ कमर्शियल एक्सचेंजेस का। अब कमर्शियल एक्सचेंज का क्या मतलब होता है कि भाई व्यापार चल रहा है, एक जगह से दूसरी जगह सामान जा रहा है। हाँ, यहाँ पे देखिए एक प्लीटिंग वर्ड आया था ना, यहाँ पे देखिए a person who fulls that is gathers cloth by pleating. Pleating का मतलब होता है फोल्ड करके। फुलर कौन होता है जो फोल्ड कर करके पूरा एक कपड़ा बना देता है।
अब ये जो व्यापार का सिस्टम था कि गाँव वालों ने अपना सामान बेचा, व्यापारी को, व्यापारी ने शहर में बेचा, फिर शहर के और बड़े व्यापारियों ने खरीद करके क्या करा, उसको दुनिया के अलग अलग इलाकों में बेच दिया। ये था प्रोटो इंडस्ट्रियलाइजेशन का टाइम। अब ये जो था थोड़ा सा मतलब इतना ज़्यादा एफिशिएंट नहीं था, क्योंकि बहुत ज़्यादा तो सामान इससे मिल नहीं पाता था, नहीं बिक पाता था। फिर इट वॉज़ कंट्रोल बाय, और ये जो पूरा का पूरा सिस्टम चल रहा था इसमें व्यापारी कंट्रोल किया करते थे और काफ़ी सारे प्रोड्यूसर्स हुआ करते थे। एक एक व्यापारी के अंदर कई बार सौ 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 प्रोड्यूसर्स काम किया करते थे, बट वो अलग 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 जगह हुआ करते थे, इसलिए उनको कंट्रोल करना भी थोड़ा सा मुश्किल काम हुआ करता था। हर स्टेज पे चाहे वो क्या हो, चाहे वो स्टेपल हो, चाहे फुलर हो, चाहे कार्डिंग हो, इस पर दस बीस से पच्चीस जो है लोग हर स्टेज पर काम कर रहे होते थे। तो इन सबको मेंटेन करना है ना, संभालना, ये सब काफ़ी थोड़ा मुश्किल काम हो जाया करता था। अब आया है the coming up of factories. अब प्रोटो इंडस्ट्रियलाइजेशन में सब अपने घरों घरों में काम कर रहे हैं। अब कमिंग अप ऑफ फैक्ट्रीज, अब क्या होने लगा कि फैक्ट्रीज बनने लगी। तो फैक्ट्रीज बनने लगी तो लोग एक ही जगह पर आकर के इकट्ठा होकर के काम करने लगे, यानी कि अब गाँव से रिश्ते नाते टूट गए। तो इसमें क्या है कि जो पहला सिंबल था इसका इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन का एटीन सेंचुरी से हम लोगों को देखने को मिलता है। सबसे पुरानी अर्लीस्ट फैक्ट्रीज जो है इंग्लैंड में वो सेवनटीन हंड्रेड थर्टीज़ के टाइम पर ही आने लगी थी और इंडस्ट्रीज़ काफ़ी ज़्यादा जैसे जैसे बढ़ने लगी तो 1760 के टाइम पर ब्रिटेन जो है वो 1760 के टाइम पर Britain 2.5 million pound of raw cotton, कच्चा कॉटन जो है वो भेज देता था, ठीक है, कॉटन इंडस्ट्री में। 1787 यानी कि लगभग 27 इयर्स बाद जो है ये 2.5 मिलियन था पहले, फिर ये 22 मिलियन पाउंड्स का हो गया। ये इंक्रीज़ कैसे हुआ? क्योंकि प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था। वो कैसे बढ़ा देखिए, लैंकशायर कॉटन मिल है ये, और ये सी ई टर्नर ने पेंट करी है और इसमें हमें देखने को मिलता है कि भाई देखो कैसी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ लगी हुई हैं, ये देखिए ट्रेन चल रही है और यहाँ पे लोग खड़े हुए हैं, है ना। तो ये हमें पूरा इंडस्ट्रियलाइजेशन का व्यू देखने के लिए मिलता है। तो काफ़ी सारी इन्वेंशंस भी हुई, काफ़ी सारे, जब देखिए इंडस्ट्रियलाइजेशन कैसे आया, इंडस्ट्रियलाइजेशन में साइंस का बहुत बड़ा रोल है, बहुत सारी इन्वेंशंस हुई, काफ़ी सारी इन्वेंशंस हुई एटीन सेंचुरी में। इससे एफिशिएंसी यानी कि काम करने की प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हर स्टेप के साथ, जैसे कि carding, twisting, spinning and rolling, they enhance the output per worker, her worker पे जो है आउटपुट काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया। And they made possible the production of stronger threads and yarn. तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, काफ़ी अच्छे तक तकड़े मतलब काफ़ी ताकतवर और ना टूटने वाले धागे बनाए जाने लगे। रिचर्ड ऑकवर्ड जो थे उन्होंने कॉटन मिल को क्रिएट किया। इस टाइम तक आप लोगों ने देखा होगा कि कॉटन प्रोडक्शन जो है पूरे के पूरे गांव वाले साइड में, मतलब पूरे यूरोप के में गांव-गांव में फैल गया था। अब जो पहले विलेजेस में था वो विलेजेस से शहरों में शिफ्ट होने लगा था। अब मशीन जो थी Costly new machine could be purchased but अब इतना पैसा आ गया था मर्चेंट्स के पास कि महँगी मशीनें परचेज की जा सकती थी और उनको मिल में सेटअप किया जा सकता था। मिल में सारे के सारे प्रोसेस एक साथ ही हुआ, हो जाया करते थे। पहले इतने सारे प्रोसेसेस के स्टेजेस हुआ करते थे कि भाई पहले स्पिनिंग होगी, रोलिंग होगी, डाइंग होगी, फोल्डिंग, अलग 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 प्रोसेस होते थे और अलग अलग जगह होते थे। अब सारी की सारी चीज़ें क्या होने लगी, एक ही रूफ के अंदर, एक ही फैक्ट्री के अंदर सारे के सारे काम अब एक ही जगह पर होने लगे थे। तो फिर सारा का सारा लेबर सबको एक ही जगह रहने पड़ा था, रहने लगता मतलब रहने लगे थे सारे के सारे। इससे क्या हुआ, काफ़ी ज़्यादा अच्छे से सुपरवाइज उनको कर पाए कि किस तरीके से काम हो रहा है, क्वालिटी कैसी है, लेबर का जो लोग काम कर रहे हैं उनका भी रेगुलेशन होने लगा। और अब जो गाँव से डिफ़िकल्टी होती थी, गाँव जाना, सामान लाना, ये वो वो भी नहीं रहा, सब कुछ शहरों में ही होने लगा। नाइनटीन सेंचुरी के टाइम पे फैक्ट्रीज जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट बन गई इंग्लिश लैंडस्केप का। इंग्लिश किनको कहते हैं? इंग्लैंड के लोगों को। तो so visible were the imposing new new mill, so magical scene, मतलब बहुत ज़्यादा मैजिकल, बड़ा लोग बड़ा अच्छा लगता था कि बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज़ हैं और उस काफ़ी सारे लोग कंटेम्प्रेरीज ना, उस कंटेम्प्रेरी का मतलब होता है उस समय काल के जो लोग थे काफ़ी ज़्यादा डाजल हो जाया करते थे कि भाई कितने, कितना अच्छी प्रोग्रेस हो रही है समाज में। तो जो मिल्स वगैरह होती थी और बाइगॉन्स और वर्कशॉप जो होती थी उनमें भी देखिए थोड़ा थोड़ा प्रोडक्शन वर्कशॉप्स वगैरह में सब में चलता रहा, बट इंडस्ट्रीज़ अब काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ गई थी। वर्कशॉप्स होती हैं, ये थोड़ा थोड़ा सा काम हो रहा है एक जगह पर, और इंडस्ट्रीज़ जो होती हैं, फैक्ट्रीज़ एक जगह बहुत सारे वर्कर्स मिल करके बहुत सारा काम कर रहे होते हैं। आगे आता है the pace of industrial change. Industrial change कितने मिनट हो गए? उन्नीस मिनट, चलो कोई नहीं, थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। पेस ऑफ इंडस्ट्रियल चेंज, किस तरीके से इंडस्ट्रियलाइजेशन आया, कैसे कैसे ग्रोथ आई, तो कुछ स्टेप्स हैं। पहला स्टेप क्या था, किस तरीके से ग्रोथ आई। सबसे ज़्यादा डायनामिक इंडस्ट्रीज़ जो थी वो ब्रिटेन में आई थी, जैसे कि कॉटन और मेटल्स की इंडस्ट्रीज़ थी। कॉटन की इंडस्ट्री से ही इंडस्ट्रियलाइजेशन स्टार्ट हुआ था, कॉटन के बाद फिर मेटल इंडस्ट्रीज़ आ गई थी। Growing at a rapid pace, तो कॉटन और मेटल की इंडस्ट्री काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से फैल रही थी। कॉटन जो था लीडिंग सेक्टर था फर्स्ट फेज़ ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन का, यानी कि 1840s तक सबसे ज़्यादा मिलों में कॉटन ही उगाए, मतलब उगाई नहीं, कॉटन से ही कपड़े बनाए जाते थे उस समय मिल्स में। फिर पह, पहले तो कॉटन इंडस्ट्रीज़ काफ़ी ज़्यादा फैली, फिर उसके बाद रेलवेज़ का एक्सपेंशन होने लगा था 1840s के बाद। और कॉलोनीज़, कॉलोनीज़ मतलब ऐसे देश जैसे कि इंडिया जिन पर ब्रिटिश ने, ब्रिटेन जो था, ब्रिटिशर्स ने अपना कब्जा कर रखा था। फिर उसके बाद क्या हुआ, 1860s के बाद जब रेलवेज़ का प्रोडक्शन होने लगा तो आयरन और स्टील की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होने लगी। तो 1873 आते आते ब्रिटेन से बहुत ज़्यादा आयरन और स्टील जो है वो बाहर भेजा जाने लगा था और कॉटन की इंडस्ट्री से ये बहुत ज़्यादा बड़ा बिजनेस अब लोग अब हो चुका था। मतलब पहले कॉटन इंडस्ट्रीज़ बहुत ज़्यादा फैली, फिर उसके बाद आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज़ का जो बिज़नेस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका था। ये इंपॉर्टेंट है ये वाला पार्ट, ठीक है। ये फर्स्ट फेज़ था इंडस्ट्रियलाइजेशन का। सेकंड फेज़ में क्या आता है, नई इंडस्ट्रीज़ जो है, नई new industries could not easily. Second phase मतलब स्टेप्स में हमें बताया जा रहा है कि क्या क्या दिक्कतें हुई, क्या क्या परेशानियाँ हुई और क्या क्या पॉजिटिव्स रहे जिससे इंडस्ट्रियलाइजेशन फैला। फिर आगे हमें नेक्स्ट पॉइंट में बताते हैं कि इंडस्ट्रीज़ जो हैं ईजीली उन्होंने ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज़ को डिस्प्लेस नहीं किया था। मतलब एकदम से ऐसा नहीं हुआ था कि सब सारे काम जो लोग घरों में कर रहे थे सब बंद हो गया था और एकदम बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ में ही सारा का सारा काम होने लगा था। नहीं। नाइनटीन सेंचुरी के एंड तक भी सिर्फ ट्वेंटी परसेंट ही टोटल जो लोग काम करते थे वो इंडस्ट्रीज़ में काम किया करते थे। टेक्सटाइल जो है काफ़ी डायनेमिक सेक्टर है, मगर लार्ज जो है प्रोडक्शन वो आज भी फैक्ट्रीज़ में नहीं हो रहा था। आज भी मतलब फ़िलहाल ट्वेंटी ट्वेंटी सेंचुरी, ठीक है, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी और नाइनटीन सेंचुरी, नाइनटीन सेंचुरी के टाइम के पर भी सारा का सारा ऐसा नहीं हुआ था कि इंडस्ट्रीज़ में ही चल रहा था, नहीं, कुछ स्टार्ट हो चुका था, बट फिर भी धीरे धीरे घरों में भी डोमेस्टिक यूनिट्स प्रोडक्शंस भी चल रहे थे। फिर थर्ड पॉइंट आता है कि the pace of change in the traditional industries was not set by steam powered cotton और metal industries, but they do not remain entirely stagnant either. तो इंडस्ट्रियल जो थी ट्रेडिशनल इंडस्ट्री एकदम से बहुत ज़्यादा उनमें बदलाव तो नहीं आया, उनमें एकदम से स्टीम पावर या कॉटन इंडस्ट्री या फिर मेटल इंडस्ट्री की जगह तो नहीं ले रही, वो फिर भी काफ़ी ज़्यादा स्टेगनेंट हो गई थी। एक तरह जो घरों में काम कर रहे थे वो काफ़ी रुकावट में आ गया था, रुक सा गया था, क्योंकि ज़्यादा अब एक इंसान अपने हाथ से काम करेगा, एक मशीन से काम करेगा, उसमें अंतर तो रहेगा ही। Seemingly ordinary and small innovations were the basis of growth in many non-mechanized sectors such as food processing, building, pottery. तो धीरे धीरे जो नए नए इन्वेंशंस आ रहे थे ना वो हर चीज़ में आ रहे थे और धीरे धीरे उन इन्वेंशंस को इम्प्लीमेंट किया जा रहा था। कई बार तो इन्वेंशंस चाहे कितने भी बढ़िया हों, लोग उसको एक्सेप्ट ही नहीं करते थे, क्योंकि जो चीज़ नई आती है ना लोग उसको मानने में, स्वीकार करने में समय लगा देते हैं। तो यही बात थी कि इनोवेशंस हो रही थी बट कई बार लोग उसको एक्सेप्ट भी नहीं कर रहे थे। टेक्नोलॉजिकल चेंजेस जो आ रहे थे ना वो काफ़ी स्लोली स्लोली आ रहे थे और वो बहुत ज़्यादा एकदम से फैल भी नहीं रहे थे। न्यू टेक्नोलॉजी एक्सपेंसिव, महँगी होती थी और मर्चेंट और इंडस्ट्रियलिस्ट जो हैं उनको काफ़ी ज़्यादा कॉशन के साथ देखते थे। नई चीज़ आती थी तो महँगी ही होती थी ऑब्वियसली, और उन पर इन्वेस्टमेंट करना काफ़ी थोड़ा मतलब थोड़ा रिस्की हो जाता था। लोगों को लगता था कि पता नहीं नुकसान हो गया तो क्या होगा, क्योंकि कॉस्टली होती थी, इसलिए मैन्युफैक्चरर्स और इन्वेंटर्स थोड़ा उस पर सुना, इन्वेंटर्स जो थे जो उनको इन्वेंशन कर रहे थे वो तो कहते थे अरे बड़ा सस्ता पड़ेगा, इससे ये होगा वो होगा, बट फिर भी जो नई टेक्नोलॉजीज़ होती थी वो काफ़ी महँगी ही होती थी और उनको अडॉप्ट करना लोगों के लिए थोड़ा मतलब आप खुद सोचिए ना, आपसे एकदम से कोई कह दे कि आज सुबह ये वाली चेयर है वो चेयर तुम्हें बहुत पसंद है, फिर जी ये नई चेयर ले लो जो अलग ही दिखे, आपको समझ ही ना आए उस चेयर पे बैठना कैसे है, है ना। तो आप भी मतलब एक छोटा सा एग्जांपल दे रही हूँ कि हमें जब बदलाव हमें मिलते हैं ना तो हम थोड़ा सा उनसे घबराते हैं। तो यही चीज़ थी। जैसे कि स्टीम इंजन, स्टीम इंजन से फिर तो भाई रिवॉल्यूशन आ गया। जब जेम्स वॉन्ट ने स्टीम इंजन को इन्वेंट किया था ना, उस समय पर कोई उसको खरीदने को तैयार ही नहीं था, कोई उस टेक्नोलॉजी का जो यूज़ है वो काफ़ी बाद में जा कर के लोगों ने स्टार्ट किया गया स्टार्ट किया था। उसके जो इंडस्ट्रियल फ्रेंड थे मैथ्यू बोल्टन, उन्होंने मैन्युफैक्चर किया था इसका न्यू मॉडल, बट कई सालों तक कोई उसे खरीदने ही नहीं आया था। At the beginning of nineteen century there was not more than three twenty one steam engine, मतलब सिर्फ थ्री ट्वेंटी वन थे। फिर बाद में धीरे धीरे तो भाई लाखों लाखों आ गए थे, है ना।
ऑफ दीज जो थ्री ट्वेंटी वन थोड़े बहुत स्टीम इंजन थे, उसमें से एटी तो कॉटन इंडस्ट्री में थे, नाइन वूल इंडस्ट्री में थे और बाकी सारे माइनिंग और कैनाल इंडस्ट्री में थे या फिर आयरन वर्क, आयरन वर्क्स में थे, जो आयरन का काम होता है। स्टीम इंजन जो है वो बाकी सारी इंडस्ट्रीज़ में नहीं यूज़ हो रहे थे, जो कि बाकी ट्वेंटी सेंचुरी में बहुत ज़्यादा स्टीम इंजन का इस्तेमाल हुआ था। सो इवन जो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल और अच्छी टेक्नोलॉजीज़ भी होती थी उनको भी एकदम से एक्सेप्ट नहीं किया जाता था। हिस्टोरियंस जो हैं अब now have come to increasingly recognise the typical worker in the mid nineteen century was not a machine operator but the traditional craftsman and labourer. तो पहले जो नाइनटीन सेंचुरी ट्वेंटी सेंचुरी में कोई मशीन ऑपरेटर्स मशीनें नहीं चला रहे थे, बल्कि वो तो क्राफ्ट पर्सन और जो ट्रेडिशनल लोग थे वही कर रहे थे, क्योंकि पहले उन्होंने धीरे धीरे काम सीखा तो शुरुआत में तो ट्रेडिशनल क्राफ्ट पर्सन लेबरर ही मशीनों को चला रहे थे। तो ये हमने इसका एक पार्ट देख लिया है, आगे के पार्ट हम लोग आगे आने वाले वीडियोस में देखेंगे। आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you.